ओम शांति। आज आपका चौंसठवें दिन का वरदान और जिस वरदान में आज हम परमपिता हमें यादगार दिलाते हैं कि हम आत्माएँ कभी कभी अपने स्वमान, जिसको सेल्फ रिस्पेक्ट कहते हैं, उसकी सीट से उतर जब जाते हैं तो देह का अभिमान मतलब अहंकार, देह की चीज़ें, देह की खूबसूरती, देह की वस्तुएँ, पदार्थ, धन, दौलत, नाम, मान, शानी, सारी चीज़ें हमारे ऊपर फिर से वार करनी शुरू करती हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि सारे शास्त्रों में तो लिखा है काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार अच्छा नहीं है, लेकिन अहंकार को छोड़ने के लिए अपने आप को आत्मा समझना, मैं एक आत्मा हूँ, पॉइंट ऑफ लाइट हूँ, बस वही मेरा अस्तित्व है। मैं ना लड़का हूँ, ना लड़की हूँ, ना मैं बुज़ुर्ग हूँ, ना मैं ना मैं मामा हूँ किसी का, ना काका हूँ, ना चाचा हूँ, ना मैं बिजनेसमैन हूँ, ना ही मैं एक बहुत बड़ा उपाधि वाला कोई जॉब में रहने वाला कोई व्यक्ति हूँ। तो ये सारी चीज़ों को जब हम भूलते जाते हैं कि ये सारी चीज़ें सिर्फ मैं एक एक्ट कर रहा हूँ कुछ समय के लिए, तो हमारे अंदर देह अभिमान कम होता जाता है और इसके साथ में हमारे अंदर शक्तियाँ बढ़ती जाती हैं। तो जब हम उस स्वमान में रहते हैं तो हमें किसी से रिस्पेक्ट या मान मांगने की ज़रूरत नहीं रहती, हमें ऑटोमेटिकली रिस्पेक्ट मिलती है। चलो देखें आज बाबा इसके बारे में विस्तार में क्या कहते हैं। तो बाबा कहते हैं स्वमान में स्थित रहे विश्व द्वारा सम्मान प्राप्त करने वाले, सारा विश्व आपको सम्मान देगा। देह अभिमान मुक्त भव, देह का अभिमान है ना, शरीर, शरीर का अभिमान जो हमने बातें करी अभी, बहुत ही विस्तार की बातें हैं, लेकिन वो आप सब ब्रह्म कुमारीज में आके सीख सकते हैं। यहाँ पे मैं छुटकारे में आज से छोटी ही चीज़ों में आपको बता रहा हूँ। पढ़ाई का मूल्य लक्ष्य है जो हम ईश्वरीय विश्वविद्यालय गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में सीखते हैं ब्रह्मा कुमारीज में। एक ये यूनिवर्सिटी कोई संस्था नहीं है, कोई समाज नहीं है, ये कोई एक धर्म नहीं है ये, लेकिन अपने अपने धर्म में आगे कैसे बढ़े उसका ज्ञान देने वाला यह आध्यात्मिक विश्वविद्यालय है। तो पढ़ाई का मूल्य लक्ष्य है देह अभिमान से न्यारे। क्या न्यारा मतलब उससे डिटैच, उससे दूर होना। न्यारे हो देही अभिमानी बनना। देही, देही मतलब देह से परे, मतलब आत्मा। देह से परे क्या है? आत्मा। आत्मा के अभिमान में रहना, क्योंकि परमात्मा भी बिना देह के है, कोई शरीर नहीं है, तो सदा ही वो अपने स्वमान में रहते हैं। सबसे ऊंचा स्वमान क्या है उनका कि मैं विश्व का कल्याणकारी, मैं भगवान हूँ, मैं रचयिता हूँ। तो हम रचयिता के बच्चे आत्माएं हैं।
तो हमें दुनियावी अभिमान, मैं फलाना हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैंने ये उपाधि है, मैंने ये डिग्री हासिल की, ये सारी चीज़ें घट जाती हैं और हमारे अंदर मुक्ति के प्रति या मुक्ति के मार्ग में जाने का रास्ता खुल जाता है। क्योंकि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार होने के कारण हम मुक्ति नहीं पा पाते हैं अपने जीवन में। एक शरीर छोड़ा, फिर से एक और शरीर लेना पड़ जाता है अहंकार के कारण। काम वासना, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार के कारण जो पाप कर्म किए होते हैं इस जन्म में, उसके कारण हमें फिर से एक और जन्म लेना पड़ता है। तो परमात्मा हमें मुक्ति का रास्ता बताते हैं और कहते हैं कि देही अभिमानी बनना। इस देह अभिमान से न्यारे अथवा मुक्त होने की विधि ही है। क्या? क्या विधि है? क्या याद रखना है? सदा स्वमान में स्थित रहना। स्वमान मीन सेल्फ रिस्पेक्ट। लोग आज अपने आप को सेल्फ रिस्पेक्ट देते हैं किस अनुसार? उन्होंने अपने घर में ट्रॉफीज लगाई होती हैं, सर्टिफिकेट्स ला के रखते हैं अपने दीवारों पर, याद दिलाने के लिए कि मैंने क्या हासिल किया जीवन में। लेकिन वो तो एक जन्म के लिए है। आज है, शरीर छोड़ते ही वो सारी ट्रॉफी सब कुछ इस शरीर के साथ ही खत्म हो जाता है। परमात्मा कहते हैं लेकिन आत्मा जो है, आत्मा अपने साथ में वो ट्रॉफीज और सर्टिफिकेट्स नहीं ले जा सकती है, वो यादगार भी भूल जाती है अगले जन्म में, तो क्या लेके जाएंगे? परमात्मा कहते हैं कि जब आपने अपने अंदर परमात्मा से लिए हुए गुण, आत्मा ने लिए हुए गुण और देह अभिमान को छोड़ा होता है, अहंकार को छोड़ा होता है, तो आप नम्रता, धैर्यता, सादगी, मधुरता, पवित्रता, ये सारी गुण लेके जा सकते हो, बाकी सब छूट जाएगा यहाँ पर। तो बाबा कहते हैं इसको हासिल करने के लिए स्वमान रहना है। स्वमान कौन सा? आत्मिक स्वमान। कैसे? जैसे एग्जाम्पल आपको देते हैं, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, मैं काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार पर विजय प्राप्त करने वाली कल्प कल्प की विजय रतन आत्मा हूँ। मैं आत्मा मास्टर पतित पावन हूँ, स्वयं भी पतित से पावन बनने वाली, औरों को भी उसका रास्ता दिखाने वाली। मैं आत्मा मास्टर मुक्ति जीवन मुक्ति दाता हूँ। मैं आत्मा मास्टर पवित्र आत्मा हूँ। परमात्मा पवित्रता के सागर, मैं मास्टर पवित्रता का सागर हूँ। तो ये सारे स्वमान में स्थित रहने से हमें क्या आता है? अभिमान नहीं आता, लेकिन आत्मिक शुद्ध स्वमान, वो अभिमान जो है आत्मा का, वो बहुत शुद्ध है, जिसमें हमें किसी के साथ में कोई तुलना करने की जरूरत नहीं पड़ती है दुनियावी तरीके से। तो परमात्मा कहते हैं, बाबा कहते हैं, सदा स्वमान में स्थित रहना। संगम युग के और भविष्य के जो अनेक प्रकार के स्वमान है, ये संगम युग है, ऐसा युग जिसमें आत्मा का परमात्मा के साथ में एक संगम होता है। हम भक्ति में तो भगवान को बुलाते हैं कि ये प्रभु दर्शन दो, लेकिन जब परमात्मा धरती पर आते हैं गुप्त वेश में, गुप्त तरीके से आते हैं, किसी माँ की कोख से तो जन्म नहीं सकते हैं, एक वृद्ध मनुष्य के तन में आते हैं।
और उसके तन में आकर के इस ज्ञान को देते हैं, ज्ञान विसर्जन करते हैं, तो परमात्मा उस समय हमें याद दिलाते हैं कि अब ये संगम का समय शुरू हो गया। अब ऐसा समय जहाँ पर कि हम अब परमात्मा के संगम में रह कर के आगे बढ़ें, उनके याद में रह कर के पवित्र बने। तो परमात्मा कहते हैं संगम के और भविष्य के जो अनेक प्रकार के स्वमान हैं, जो भी हमने बात करी, देखे, उनमें किसी एक भी स्वमान में स्थित रहने से देह अभिमान मिटता जाएगा। जो स्वमान में स्थित रहता है उन्हें स्वतः मान प्राप्त होता है। वैसे दुनिया में भी जो दिखते हैं, जो अपने आप को बिल्कुल अभिमान में रहते हैं कि मैंने ये फलाना डिग्री, ये अपना है, ये मैंने ट्रॉफी जीती है, उसको, उस व्यक्ति को लोग ऑटोमेटिकली रिस्पेक्ट देते हैं। लेकिन वो कुछ समय का रिस्पेक्ट है, एक जीवन का रिस्पेक्ट है, आज है कल नहीं है। लेकिन जो आत्मिक स्वमान है वो सदा के लिए है, वो अंतिम घड़ी तक रहता है। उसमें आप बूढ़े हो जाएं शरीर से, जवान हो, उसका कोई असर नहीं पड़ता। तो परमात्मा कहते हैं जो स्वमान में स्थित रहता है उन्हें स्वतः मान प्राप्त होता है। सदा स्वमान में रहने वाले ही विश्व महाराजन बनते हैं। विश्व पे महाराजन मतलब वो आत्माएं जो कि स्वमान में रह करके काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, घृणा के ऊपर जीत पाते हैं, वही तो किसी और को सिखा पाएंगे, है ना। तो उन्हीं को फॉलो करने वाले कौन बन जाते हैं? उनके साथ के रॉयल फैमिलीज, उनकी प्रजा भविष्य में बन जाते हैं, है ना। उनके ही राजधानी के व्यक्ति लोग बन जाते हैं वो, जो कि सीखते हैं कि कैसे जीत पाते हैं। तो फिर परमात्मा कहते हैं सदा स्वमान में रहने वाले ही विश्व महाराजन बनते हैं और विश्व उन्हें सम्मान देती है। ऑटोमेटिकली मांगना नहीं पड़ता, मिल जाता है। इसी के साथ आज का मुख्य वरदान समाप्त। ओम शांति।